नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand आंदोलनकारी 16 और 17 दिसंबर को राज्य में करेंगे आर्थिक नाकेबंदी। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने 16 और 17 दिसंबर को आर्थिक नाकेबंदी की घोषणा की है। इस दौरान पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और बिहार की सीमाएं पूरी तरह से सील की जाएगी। उक्त निर्णय विदेशी महतो की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई बैठक में लिया गया। संचालन पुष्कर महतो ने किया है। बताया गया है कि स्थापना दिवस पर Jharkhand आंदोलनकारियों की उपेक्षा के विरोध में समता जजमेंट के आधार पर 26 प्रतिशत रॉयल्टी, एक बेहतर समृद्धशाली Jharkhand राज्य बनाने, मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा की जयंती 3 जनवरी को Jharkhand आंदोलनकारी दिवस मनाए जाने, रोजी रोजगार नियोजन में Jharkhand आंदोलनकारियों को अधिकार देने समेत अन्य मांगों को लेकर यह आर्थिक नाकेबंदी बुलाई जाएगी। वहीं विदेशी महतो ने मांग किया है कि राज्य सरकार Jharkhand के जल, जंगल, जमीन और खनिज संसाधनों के अधिकारों पर झारखंडियों की गारंटी सुनिश्चित करे। Jharkhand आंदोलनकारियों के लिए जेल जाने की बाध्यता को मंत्रिमंडल द्वारा दूर कर सभी को राजकीय मान सम्मान, नियोजन, पहचान व समान रूप से पेंशन पचास हजार रुपये दे। Jharkhand ओपन यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले एसटी एससी को मिलेगी छात्रवृत्ति। Jharkhand स्टेट ओपन यूनिवर्सिटी में अध्ययनरत एसटी एससी व ओबीसी कैटेगरी के छात्र छात्राओं को भी अब पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप मिलेगी। राज्य सरकार ने इसकी अनुमति प्रदान कर दी है। आदिवासी कल्याण आयुक्त अजय नाथ झा इसकी स्वीकृति से संबंधित जानकारी विश्वविद्यालय को उपलब्ध करा दी है। विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टर मनोज कुमार अगरिया को नोडल अधिकारी मनोनीत किया गया। डॉक्टर अगरिया ने बताया है कि विश्वविद्यालय को यूजर आईडी एवं पासवर्ड उपलब्ध करा दिया गया है। विश्वविद्यालय को पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप देने की श्रेणी में शामिल करने पर कुलपति doctor T N Sahu, registrar doctor Ghanshyam Singh ने Jharkhand सरकार को धन्यवाद दिया है। Sarna dharma code पर कुंडली मारकर बैठा है केंद्र, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार ने पिछड़े वर्ग को सत्ताईस फीसदी आरक्षण देने और गरीबों के आरक्षण को बढ़ाने के लिए विधानसभा से बिल पास कर कानून बनाने के लिए कदम बढ़ाया, लेकिन राजभवन इस बिल पर कुंडली मारकर बैठ गया है। वहीं आदिवासियों को अलग धर्म कोड देने के लिए सदन से पारित प्रस्ताव पर भी विरोधी कुंडली मारकर बैठ गए। मुख्यमंत्री शुक्रवार को बरहेट के गोपालडीह में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के तीसरे चरण का शुभारंभ करने के बाद सभा को संबोधित कर रहे थे। इसी मौके पर सीएम ने 212 करोड़ से अधिक की विकास व कल्याणकारी योजनाओं का भी शिलान्यास और उद्घाटन किया है।
किसानों को 29 नवंबर से ड्रोन की दी जाएगी ट्रेनिंग। विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत पूर्वी सिंहभूम जिले में भी खेती के लिए ड्रोन की सहायता ली जाएगी। ड्रोन से कीटनाशक और यूरिया का छिड़काव किया जा सकेगा। आलू, मटर, गेहूं, मक्का, सरसों, अरहर के फसल में उर्वरकों का स्प्रे ड्रोन से होगा। इसके लिए किसानों को प्रशिक्षित किया जाएगा। बता दें, बहरागोड़ा में 29 नवंबर से 10 दिसंबर, चाकुलिया में 11 दिसंबर से 21 दिसंबर, वहीं धालभूमगढ़ में 22 दिसंबर से 26 दिसंबर, डुमरिया में 27 दिसंबर से 31 दिसंबर, घाटशिला में 28 दिसंबर से 7 जनवरी, गुंडाबांधा में 8 जनवरी से 11 जनवरी, मुसाबनी में 12 जनवरी से 22 जनवरी और शहरी क्षेत्र में 23 जनवरी से 26 जनवरी तक किसानों को ड्रोन की शिक्षा दी जाएगी। वहीं बोड़ाम में 29 नवंबर से 4 दिसंबर तक शिक्षा दी जाएगी। Jharkhand के चार जिलों को छोड़ सभी में टपक सिंचाई योजना का होगा भुगतान। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के तहत प्रति बूंद अधिक उपज के तहत कराए गए कार्यों के भुगतान के लिए राशि जारी कर दी गई है। चार जिलों को छोड़ शेष जिलों को राशि आवंटित कर दी गई है। बता दें, कोडरमा, खूंटी, रामगढ़ और हजारीबाग जिले को छोड़ शेष जिलों को भुगतान करने के लिए राशि दे दी गई है। हजारीबाग जिले में गड़बड़ी की शिकायत मिलने के बाद कृषि सचिव ने सभी जिलों में जांच का आदेश दिया था। इस कारण कई जिलों का भुगतान रुका हुआ था। अब भुगतान के लिए राशि उपलब्ध करा दी गई। इस राशि से कराए गए कार्यों का भुगतान किया जाएगा। इस काम के लिए सूचीबद्ध कई कंपनियों ने काम किया है। मैट्रिक इंटर की परीक्षा का बदलेगा पैटर्न। Jharkhand में मैट्रिक इंटर की परीक्षा का पैटर्न बदलने की तैयारी की जा रही है। अब परीक्षाएं कोविड से पहले के पैटर्न पर ली जाएगी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने इसका प्रस्ताव तैयार कर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को भेज दिया है। जैक द्वारा तैयार प्रस्ताव के अनुसार ओएमआर सीट पर ली जाने वाली परीक्षा में 10 अंक की कटौती की गई है। अब ओएमआर पर 40 के बदले 30 अंकों की परीक्षा ली जाएगी। वहीं ओएमआर सीट पर ली जाने वाली परीक्षा में सभी प्रश्न एक अंक के और बहुविकल्पीय होते हैं। वहीं उत्तर पुस्तिका पर 40 के बदले 50 अंकों की परीक्षा ली जाएगी। आंतरिक मूल्यांकन पूर्व की भांति 20 अंकों को ही होगी। गौरतलब है कि कोविड के दौरान मैट्रिक इंटर की परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया गया था। Jharkhand के चौकीदार भी अब आंदोलन की राह पर। Jharkhand में पहले से ही टेट पास सहायक अध्यापक, आहारता परीक्षा पास पारा शिक्षक, पंचायत स्वयंसेवक, कृषक मित्र का आंदोलन अलग अलग मांगों को लेकर चल रहा है। अब इसमें राज्य के चौकीदारों और दफादारों के एक वर्ग का नाम भी शामिल हो गया। Jharkhand राज्य दफादार चौकीदार पंचायत के बैनर तले छह सूत्री मांगों को लेकर वर्तमान और पूर्व में चौकीदार की सेवा दे चुके लोग इस धरना प्रदर्शन में शामिल हैं। शनिवार के प्रदर्शन में शामिल गुमला जिले के चौकीदार भुज जगत गोप ने कहा है कि चौकीदारों के लिए निर्धारित कार्य के साथ साथ पुलिस अधिकारी अलग अलग तरह के काम दे दिया जाता है। हर दिन थाना आकर हाजिरी देने को कहा जाता है, जो गलत है। एवजी नियुक्ति की प्रक्रिया पूर्व के अनुसार जारी रखने, सेवा विमुक्त किए गए चौकीदारों की पुनः नियुक्ति सहित छह सूत्री मांग के लिए राजभवन के समक्ष पिछले दो दिन से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं।
डीप फेक के जरिए आठ नाबालिग लड़कियों का बनाया न्यूड वीडियो। राजधानी Ranchi के एक नामी शिक्षण स्थान की आठ लड़कियों के तस्वीर डीप फेक के जरिए न्यूड वीडियो बनाकर इसे इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया पर वायरल करने वाले हैवान को Ranchi पुलिस ने बिहार के मुजफ्फरपुर से गिरफ्तार कर लिया है। Ranchi पुलिस ने इस कार्रवाई को बेहद गुप्त तरीके से अंजाम दिया, जिसके बाद आरोपी गिरफ्त में आया है। बता दें, दो दिन पूर्व Ranchi के सिटी एसपी राजकुमार मेहता के पास कुछ नाबालिग लड़कियां मिलने पहुंची थी। उनकी उम्र 16 से 17 साल के बीच थी। सभी भीतर से काफी डरी हुई थी और किसी अनजान भय से भयभीत थी। मामले की गंभीरता को समझते हुए सिटी एसपी ने उन्हें सारी बात बताने को कहा। इसके बाद जो कुछ भी सामने आया वह बेहद चौंकाने वाला था। भाकपा माओवादी का सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता गिरफ्तार। भाकपा माओवादी संगठन के सक्रिय सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता उर्फ बबन जी को चतरा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। माओवादियों ने पुलिस बल को क्षति पहुंचाने के उद्देश्य से आईडी लगाया था। साथ ही पलामू के छतरपुर में चल रहे सड़क निर्माण में लगे हाईवा, ग्राइंडर, मिक्सर और ट्रैक्टर में आगजनी भी की थी। सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता गिरफ्तारी की जानकारी देते हुए पुलिस ने बताया है कि 24 नवंबर को उन्हें गुप्त सूचना मिली कि प्रतिबंधित भाकपा माओवादी संगठन के सक्रिय सब जोनल कमांडर बबन भोक्ता उर्फ बबन जी संगठन के विस्तार करने और किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए अपने घर नौकाडी प्रपातपुर के तरफ आया हुआ है। इसी सूचना के आलोक में चतरा एसडीपीओ के नेतृत्व में एक विशेष छापेमारी टीम का गठन किया गया। ऐप और डाक पे के माध्यम से ठगी, छह साइबर गिरफ्तार। गिरिडीह पुलिस ने साइबर अपराध के खिलाफ एक बार फिर से बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने बेंगा बांध और गांडे थाना क्षेत्र के अलग अलग इलाकों में छापेमारी कर आधा दर्जन साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। गिरफ्तार साइबर अपराधियों में बेगाबांध थाना इलाके के मानसिंह डीह के रहने वाले राहुल कुमार मंडल, चंदन कुमार, मांडाडीह निवासी कृष्णा साव और गांडे थाना क्षेत्र के मारगोड़िया का रहने वाला भीम मंडल, आसनबोनी निवासी विनोद मंडल और मुकेश मंडल शामिल हैं। इन छह साइबर अपराधियों के पास से पुलिस ने 27 मोबाइल फोन और 32 सिम कार्ड भी बरामद किए हैं। नवंबर तक पूरे राज्य के तापमान में गिरावट की संभावना। राजधानी Ranchi समेत राज्य के कई हिस्सों में सुबह से लेकर शाम तक कोहरा का नजारा देखने को मिल रहा है। राज्य में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बदलने लगा है। दरअसल बंगाल की खाड़ी में बन रहे निम्न दबाव के क्षेत्र का असर राज्य में भी देखने को मिल रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के अनुसार आने वाले दो से चार दिनों के बीच राजधानी समेत पूरे राज्य में आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि राज्य में 26 नवंबर को निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है। इसका आंशिक असर दिखेगा, जिससे राज्य के तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी होने की संभावना है। वहीं आसमान के साफ होने के बाद उनतीस नवंबर तक पूरे राज्य के तापमान में गिरावट होने की संभावना है। बता दें कि 28 नवंबर तक आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे।
किसान आंदोलन से थमे रेल के पहिए। किसान आंदोलन के कारण पंजाब और जम्मू जाने वाली कई ट्रेनें बुरी तरह प्रभावित हो गई है। गोमो होकर चलने वाली टाटा अमृतसर जलियांवाला बाग एक्सप्रेस के पहिए बीच सफर में ही थम गए। आधे घंटे से अधिक देर तक अलग अलग जगहों पर फंसी ट्रेन को अमृतसर के बदले यमुनानगर तक चलाया गया। वहीं वापसी में शुक्रवार को चलने वाली अमृतसर टाटा जलियांवाला एक्सप्रेस को रद्द कर दिया गया। फिरोजपुर कैंट से धनबाद के लिए गुरुवार को चली गंगा सतलज एक्सप्रेस मार्ग परिवर्तन के कारण पाँच घंटे से अधिक की देरी से चल रही है। वहीं इस ट्रेन के शनिवार को विलंब से पहुंचने की संभावना है। वहीं शुक्रवार को फिरोजपुर कैंट के बदले इस ट्रेन को लुधियाना से चलने की सूचना जारी की गई है। धन्यवाद। सरकारी नौकरी और सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी के लिए हमारे Facebook Page Jharkhandi news को लाइक करना ना भूले। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। धन्यवाद।